आज हम पढ़ेंगे English Chapter 1, A Happy Child इस चैप्टर में एक स्मॉल पोईम है इस पोईम में एक लिटल बेबी गर्ल है एंड इस बेबी का एक लिटल हाउस है जो रेड कलर है एंड एक ट्री है जो ग्रीन कलर है तो let's read My house is red, a little house A happy child am I ये baby girl कह रही है My house is red, a little house मेरा एक छोटा सा प्यारा सा red कलर का घर है और मैं एक बहुत happy बच्ची हूँ I laugh and play the whole day long I hardly ever cry मैं सारा दिन हसती और खेलती हूँ मैं शायद ही कभी रोती हूँ ये baby girl कह रही है मैं हमेशा हसती और खेलती रहती हूँ She never cry ये कभी रोती नहीं है I have a tree, a green green tree to shade me from the sun मेरे पास एक red color ये baby कह रही है मेरे पास एक green color का tree है ये tree कैसा है? Green green tree ये tree इस बच्ची को sun की तेज धूप से बचाता है ये tree हमें चाया देते हैं shade देते हैं जिससे इसके shade में बैट करके हमको heat कम लगती है तो ये tree इस बच्ची को sun के तेज धूप से बचाता है ये बेबी गल कह रही है, जब मेरा सारा प्ले डन हो जाता है, जब ये बच्ची सभी गेम खेल लेती है, तब इस पेड़ के नीचे आकर के बैठ जाती है, अंडर इट, इस ट्री के अंडर आकर के बैठ जाती है, हम देखें ये पोईम, इसमें ये लिटल हाउस है, जो रेड कलर है, ये ट्री है, ग्रीन कलर है, अब देखते हैं इसमें आगे क्या है, इस पोईम में जो वर्ड यूज की गए हैं, वो है, cry, ये बेबी कभी रोती नहीं है, cry, day, ये बच्ची सारा दिन हसती और खेलती रहती है, day, red, इस बेबी का जो हाउस है, वो रेड कलर है, and sun, ये ट्री सन से बचाने के लिए हमें शेट देते हैं, इस ट्री के शेट में बैठते हैं, हम तो हमें धूब कम लगती है ना, let's read, the sun shines in the sky, सूरज आकाश में चमकता है, I have a red pen, मेरे पास एक लाल पैन है, read and match the words with the picture, draw a line, यहाँ दो image दे रखी है, यह boy है, I am a boy, यह girl है, I am a girl, तो हमें इसको match करना है, यह boy है, तो हम boy से match कर देंगे, यह girl है, तो girl से match कर देंगे, यह बना है ना, boy, यह लिखा है, बी, ओ, बाय, boy, यह girl है, यह girl बनी है, जी, आई, आर, एल, girl, अगे हम दिखते हैं, fun with colors, यहाँ में colors के साथ में fill in the box with right color, हमें इसमें colors fill करना है, what is the color of happy child house, जो child, इस poem में जो child है, उसका house किस color का है, उसका house red color है ना, तो हम इस box में red color fill कर देंगे, हम इस box में red color fill कर दे, अब next question, what is the color of your house, आप जिस घर में रहते हैं, उसका color क्या है, तो हम इसमें कर देते हैं, मेरे घर का color blue है, इसलिए मैं blue fill कर रही हूँ, आपके घर का color जो भी है, वो आप इसमें fill कर दीजेगा, ओके, and next question, what is the color of the tree, यह tree किस color का है, tree है green, तो हम इसमें green color fill कर देते हैं, next question, what is the color of sun, sun है yellow color, हम इसमें yellow color कर देते हैं, done, okay, well let's talk, there, is there a tree growing near your house, क्या आपके घर के पास में कोई tree है, तो आप बताएंगे, tell us about the tree, is it big or small, यहाँ there is a tree, यहाँ भी एक tree है, क्या यह tree big है यह small है, आप बताएंगे, तो this tree is big, यह है big, okay, do you like the tree, what is the name of the tree, यह tree कौन सा है, यह tree बहुँआ लार्ज है, big है, नीम ट्री, आपके घर के पास में होगा नीम ट्री, बहुत big होता है, आपने बहुत टाइप के हाउस देखे होंगे, तो यहाँ कुछ हाउस के टाइप्स हैं, यह hut है, यह जो hut होती है, बहुत big होती है, यह जो dry plant होते हैं, small plant, उनके stem से बनाए जाते हैं, mostly, तो जब तेज हवा चलती है, तो उसमें यह उड़ भी जाता है, तो यह बहुत big होते हैं, यह है इगलू, जहां बहुत सर्दी होती है, और ice गिरती है, वहाँ पर जो hard ice होती है, उसके pieces से यह house बनाए जाता है, यह है इगलू, तो यह है फ्लैट्स, बंगलो, बंगलो बड़ा होता है, यह mostly single building का होता है, और यह बहुत costly होता है, अब यह है, draw your house here and talk about it, यहां एक house draw करना है, इसके बारे हैं बात करेंगे, तो यह आप इसमें, अपनी book में house draw कर लेना, इसके बात जो भी है, हम अपने next वीडियो में complete कर लेंगे,